नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। UP police constable के लिए UP Gk का आपका ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क क्या कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? तो देखिए चार ऑप्शन है, इसमें से आपका क्या होगा? ऑप्शन ए नोएडा और कानपुर में स्थापित किए गए हैं। अगला, उत्तर प्रदेश के प्रथम ऊर्जा शिक्षा पार्क की स्थापना की गई है, कहाँ पर की गई है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन बी इलाहाबाद में की गई है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश के संदर्भ में सही सुमेलित नहीं है? तो आपको गलत वाला बताना है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी गलत। बाकी के जो तीन है वो देख लेते हैं, जैसे कि खाद्य अनुसंधान एवं विश्लेषण केंद्र, ये कहाँ पर है? लखनऊ। और खाद्य पार्क कहाँ पर है? नोएडा। और सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय मेरठ में है। अगला, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है, कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी सहारनपुर में स्थित है। अगला है, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है। सूची एक में क्या है? संस्थान है, और सूची टू में स्थान है, और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इसका क्या हो जाएगा? थोड़ा सा छोटा करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका। पहला है सेंट्रल ड्रग इंस्टीट्यूट, ये हो जाएगा इलाहाबाद लखनऊ। फिर है सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट, ये कहाँ पर है? आगरा। मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, ये कहाँ पर है? इलाहाबाद में। और फिर है Indian Institute of Sugar Technology, ये है कानपुर। अगला है सीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन बी इलाहाबाद में स्थित है। अगला, उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है। चार ऑप्शन है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए बरेली। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और आपको बताना कौन सा आपका सही है। तो इसके लिए देखिए आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरा और चौथा सही है। तो तीसरा क्या कहता है, यूपी डेस्को इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के अंतर्गत एक निगम है और प्रथम पॉलिएस्टर रेशा फैक्ट्री उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में स्थापित की गई है। अगला है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित नदियों में से किनके उद्गम स्थल हिमालय में नहीं है? तो देखिए कूट के माध्यम से आपको बताना है। तो इसका देखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, पहला और तीसरा, पहला और तीसरा, बाकी के दो कहाँ हैं, रामगंगा और शारदा। अगला देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला अवनलिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है? तो option A Etawah. Next question आपका बनता है, उत्तर प्रदेश के निम्न से कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? चार ऑप्शन है आपके पास, इसमें से आपका क्या होगा, ऑप्शन बी पूर्वी क्षेत्र। अगला है, उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में किसकी अवधि न्यूनतम है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी मूंग। निम्नलिखित में से कौन से जनपद मध्य गंगा नहर से लाभान्वित हुए हैं? नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर को चुनना है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी दो तीन चार। तो मथुरा प्रभावित हुआ है, अलीगढ़ और हाथरस। अगला है, भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है वह क्या है? वह हो जाएगा ऑप्शन ए खाद्यान्न। अगला है, भारत में उत्तर प्रदेश का द्वितीय स्थान है उत्पादन में, कौन से उत्पादन में? ऑप्शन बी धान के उत्पादन में। अगला, निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ऑप्शन डी आलू के। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख फसल है वो कौन सी है? चार ऑप्शन है, इसमें से हो जाएगा ऑप्शन डी गेहूं। भारत में चावल कृषित क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है पहली, प्रथम कोटि है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूची सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में क्या है? उद्योग। सूची टू में है केंद्र, और कोड के माध्यम से क्या करना है आपको? मिलान करना है। तो इसके लिए आपका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी, तीन एक चार दो, तीन एक चार दो। पहला है लकड़ी काष्ठ के खिलौने, तो इसका केंद्र हो जाएगा वाराणसी। फिर है खेल का सामान, इसका केंद्र हो जाएगा मेरठ। फिर है पीतल की मूर्तियाँ, इसका केंद्र हो जाएगा मथुरा। फिर है दिया सलाई उद्योग, इसका केंद्र हो जाएगा बरेली। अगला सूची एक एवं सूची टू को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर को चुनना है। देखिए सूची एक में क्या है आपके? नगर है। सूची टू में उत्पाद, और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन ए। पहला है रेणुकूट, इसका उत्पाद क्या हो जाएगा? नगर जो है रेणुकूट, वो कौन से उत्पादन के लिए है? एल्यूमिनियम। फिर है ऋषिकेश, ऋषिकेश हो जाएगा एंटीबायोटिक। फिर है मेरठ, खेल का सामान। अलीगढ़ जो है वो तालों के लिए प्रसिद्ध है। अगला सूची एक एवं सूची टू को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में क्या है? केंद्र, और सूची टू में उद्योग। कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। इसके लिए आपका आंसर बनेगा ऑप्शन बी। ओके, पहला केंद्र है आंवला, तो आंवला का हो जाएगा ऑप्शन दूसरे से उर्वरक। फिर है मोदी नगर केंद्र, ये कहाँ पर हो जाएगा? रबड़ का। फिर है बाराबंकी, बाराबंकी के लिए क्या हो जाएगा? पॉलीफाइबर उद्योग। कानपुर किस लिए प्रसिद्ध है? विस्फोटक। अगला क्वेश्चन आपका बनता है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना स्थित है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, मोदी नगर में। अगला है सूची एक एवं सूची टू को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में क्या है? स्थान। सूची टू में है उद्योग, और कोड के माध्यम से क्या करना है आपको? मिलान। तो आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। पहला है फिरोजाबाद, फिरोजाबाद हो जाएगा कांच कर चूड़ियाँ। फिर है कानपुर, कानपुर हो जाएगा चमड़े के सामान के लिए। नजीबाबाद प्लाईवुड के लिए, और सहारनपुर कागज़ और लुगदी के लिए। अगला है सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में है औद्योगिक केंद्र, सूची टू में है प्रमुख उद्योग, और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इसके लिए हो जाएगा आंसर ऑप्शन बी।
पहला केंद्र है आगरा औद्योगिक केंद्र। आगरा किसके लिए प्रसिद्ध है? पर्यटन के लिए। कानपुर चमड़े के सामान के लिए। मेरठ खेलकूद का सामान। मुरादाबाद धातु पत्र के लिए। अगला, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आपको गलत वाला बताना है। इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन सी, बाकी के तीन सही हैं। नोएडा जो है सॉफ्टवेयर एवं सूचना प्रौद्योगिकी के प्रौद्योगिकी के लिए प्रसिद्ध है। सीतापुर प्लाईवुड उद्योग के लिए और वाराणसी रेशम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में स्थान है, सूची टू में उद्योग, और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इसके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। पहला चुर्क स्थान, ये किस लिए प्रसिद्ध है? सीमेंट के लिए। फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए, अलीगढ़ तालों के लिए और मेरठ खेल का सामान के लिए। फिर से देखिए, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में क्या है? सामान। सूची टू में है स्थान, और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इसके लिए आंसर बनेगा ऑप्शन ए। पहला टेराकोटा सामान, इसके लिए स्थान हो जाएगा गोरखपुर। लकड़ी के खिलौने वाराणसी और चीनी मिट्टी के बर्तन चिन्हट और कांच का सामान फिरोजाबाद। फर्रुखाबाद जाना जाता है तो ऑप्शन डी हाथ की छपाई के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना उत्तर प्रदेश में की गई है, कहाँ पर की गई है? ऑप्शन डी लखनऊ में। अगला, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी लखनऊ में स्थित है। अगला, उत्तर उर्दू को जिस वर्ष उत्तर प्रदेश की भाषा के रूप में सरकारी मान्यता प्रदान की गई वह था तो उन्नीस सौ नवासी। अगला, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई? तो ऑप्शन सी गाजियाबाद। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या है ऑप्शन सी टोटल चार।
उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय है राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय। Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है कानपुर में। अगला उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय है तो ऑप्शन बी इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क की स्थापना की गई है ग्रेटर नोएडा में। उत्तर प्रदेश शासन ने एग्रो पार्क स्थापित किए हैं। सही उत्तर का चयन कोड के माध्यम से करना है तो ऑप्शन डी चारों में, हापुड़ में, लखनऊ में, सहारनपुर में और वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जो जिला है वो कौन सा है? Option B Pratapgarh. Uttar Pradesh में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली आम की प्रजाति है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी दशहरी। अगला उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज है तो ऑप्शन बी गन्ना। उत्तर प्रदेश की नई कृषि नीति में कृषि विकास दर लगभग कितनी निर्धारित की गई है? तो ऑप्शन डी पाँच परसेंट। अगला है, देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो ऑप्शन ए पंद्रह। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधन हैं, उनके महत्व के आधार पर उनका सही अवरोही क्रम है। अवरोही क्रम मतलब बड़े से छोटे की ओर। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, पहले देखिए नलकूप, फिर नहरें, फिर तालाब एवं कुएं, फिर अन्य साधन। अगला उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जहां स्थापित किया गया है वह जगह है इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश में आईटी सिटी की स्थापना की गई है ऑप्शन सी लखनऊ में। अगला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया गया तो जायस में, ऑप्शन बी जायस में। उत्तर प्रदेश में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है तो ऑप्शन बी चित्रकूट में। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनना है। सूची एक में पार्क अथवा जोन है, सूची टू में जिले हैं और कोड के माध्यम से आपको मिलान करना है। इसके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला है अपैरल पार्क, इसका हो जाएगा कानपुर। फिर है बायोटेक्नोलॉजी पार्क, इसका हो जाएगा Lucknow. Agro processing zone Saharanpur. Leather technology park, तो ये हो जाएगा उन्नाव। उत्तर प्रदेश में आलू निर्यात जोन स्थित है आगरा में। उत्तर प्रदेश की ऐतिहासिक, पुरातात्विक एवं कलात्मक निधि की देखरेख करने के लिए स्थापित संस्कृति विभाग के कार्यों में कौन सा कार्य सम्मिलित नहीं है? उसकी बिक्री, ऑप्शन डी इसकी बिक्री। अगला है मेरठ जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्वीय सामग्री प्रतिबिंबित करती है, तो ऑप्शन ए हड़प्पा संस्कृति। अगला है बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी सरधना में। उत्तर प्रदेश को समय समय पर दिए गए नामों को संबंधित वर्षों से सुमेलित करें तथा कूट से उत्तर दें, तो ऑप्शन सी हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। पहला उत्तर पश्चिमी ये दिया गया <clears throat> 1836 में। आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत ये था नाम 1877 में। संयुक्त प्रांत कब था? उन्नीस सौ सैंतीस और उत्तर प्रदेश का पड़ा 1950। लोकनृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस एक क्षेत्र से है? बुंदेलखंड क्षेत्र से है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोकनृत्य नहीं है? मुरिया। बाकी के तीन है चरकुला, कर्मा और दादरा। उत्तर प्रदेश के ब्रजमंडल का संबंध इनमें से किस लोक नृत्य से है? चरकुला। निम्नलिखित में से कौन एक उत्तर प्रदेश का लोकगीत नहीं है? ढोला मारू। बाकी के तीन है बिरहा, कजरी और रसिया। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।